अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखेंगे कि हम मल्टी मॉडल एक्सप्लेनेशन और इलस्ट्रेशन के अंदर वॉइस थ्रेड को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और हमें रिसर्च स्टडीज़ इसके बारे में क्या बताती हैं। तो हमारे सामने रिसर्च स्टडी है डाल्टन की और ग्रिसम की आर ट्वेंटी थर्टीन में, और आर्टिकल का नाम है love that book multi modal response to literature. और उसके अंदर उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की क्लासरूम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को ऑब्जर्व किया है। फोर्थ ग्रेड के बच्चे थे जो कि एक कहानी पढ़ रहे थे और कहानी का नाम था मार्टिना द ब्यूटीफुल कॉकरोच, और ये एक फोक टेल है, क्यूबन फोक टेल है। आ, बच्चे जब इस कहानी को पढ़ रहे थे तो टीचर ने उनके साथ किस तरीके से एक्टिविटी को डेवलप किया जिसके अंदर कहानी भी थी और टेक्नोलॉजी भी थी। टेक्नोलॉजी ये थी कि टीचर ने इस कहानी को पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस में बनाया था और बनाने के बाद उसके अंदर हाइपर लिंक्स शेयर किए थे जिसमें बच्चों ने जाके अपने कमेंट्स करने थे और अपने व्यू पॉइंट अपने करेक्टर्स के बारे में आ, वहाँ पे उसको टाइप करना था या रिकॉर्ड करना था या किसी भी फॉर्म के अंदर इंसर्ट करना था। आ, इन पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के अंदर टीचर ने ऑडियो रिकॉर्डिंग के ऑप्शंस को भी इंगेज किया था, बच्चों को सिखाया था कि आप ऑडियो रिकॉर्डिंग को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और ख़ुद भी अपनी आवाज़ में ऑडियो रिकॉर्डिंग जो थी आ, उसको आ, कहानी को पढ़ के उसके अंदर बताया था। अब इस किस्म की जो ऑप्शंस हैं और इस किस्म की एक्टिविटीज़ हैं आपको बहुत सी स्कूल की वेबसाइट पर भी अवेलेबल हो सकती हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं और गाइडलाइन ले सकते हैं। सो, बच्चों को सबसे पहले ये कहा गया कि वो अपने फिक्टिशियस नाम जो हैं वो रख लें ताकि पता ना चले कि आप एक्चुअली कौन हैं, अगर आप अपना असली नाम एक्सपोज नहीं करना चाहते। इस तरह बच्चों में ज़रा कॉन्फिडेंस और डेवलप हो गया कि वो और इंटरेस्टिंग कमेंट दे सकते हैं जिससे पता ना चले कि एग्जैक्टली हम हैं कौन और हम किस नाम से सामने आ रहे हैं। आ, उसके बाद उन्होंने पहले तो कहानी को अच्छी तरीके से पढ़ा, सारी क्लास में मिलके, फिर रीड अलाउड किया, फिर उसको एक और दफ़ा पढ़ने के बाद डिस्कशन की अपने टीचर के साथ, एक दूसरे के साथ, और उसके बाद बच्चों को ये आज़ादी दी गई कि उस कहानी के अंदर जितने करेक्टर थे उसमें से वो कोई सा भी करेक्टर चूज़ कर लें और फिर वो करेक्टर इस कहानी में दोबारा से अपनी कहानी सुनाए। बच्चा उसके डायलॉग बदल सकता है, बच्चा उसके एक्सप्रेशन बदल सकता है, बच्चा उसका सिनेरियो और व्यू पॉइंट बदल सकता है। तो बच्चों ने अपनी मर्ज़ी के करेक्टर चूज़ किए और फिर हाइपर लिंक्स को इस्तेमाल करते हुए जहाँ वो करेक्टर आ रहा था उसके साथ जो भी डायलॉग का बबल था उसके अंदर उन्होंने फिर अपने कमेंट्स ऐड ऑन किए। सो uh, so उनको रिक्वायर्ड क्या था? उनको रिक्वायर्ड ये था कि वो ज़रूरी नहीं है कि वो कहानी दोबारा बार बार पढ़ें, बल्कि वो अपनी मेमोरी को इस्तेमाल करते हुए अपने क्रिएटिव आइडियाज़ जो हैं वो उसके साथ भी कहानी को लेके आ सकते हैं। उसके बाद टीचर ने एक गैजेट है जो आपको अमूमन एप्पल की जो है डिवाइसेस के अंदर मिलेगा, जिसको हम कहते हैं गराज बैंड, उसको इस्तेमाल करते हुए बच्चों की रिकॉर्डिंग की कि बच्चे क्या कहना चाहते हैं और बच्चे किस तरीके से अपने डायलॉग्स को ऐड ऑन करना चाहते हैं। उसके साथ ही तस्वीरों को स्कैन किया गया और रिकॉर्डिंग को एक प्रेजेंटेशन की फॉर्म दे दी गई, पूरी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जिसके अंदर बच्चों की रिकॉर्डिंग्स भी थी, कमेंट्स भी थी और वो एक प्रेजेंटेशन की फॉर्म में आ गई। उसके बाद इसको अगर टीचर चाहें तो स्कूल की वेबसाइट के ऊपर भी अपलोड किया जा सकता है ताकि और भी लोग, ऑडियंस जिस क्लास से बाहर हैं, क्लास के डिफरेंट स्टूडेंट हैं, डिफरेंट क्लासेस के स्टूडेंट हैं, वो भी इसे देख सकें और एक ऑडियंस उसे रीच आउट कर सके कि ये एक्टिविटी कितनी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी बन सकती है। इस किस्म की स्केफोल्डिंग जिसमें स्टूडेंट्स को ये मौका मिलता है कि वो एक कहानी को दोबारा अपने व्यू से सुनाएं और दोबारा उसे इंटरप्रेट करें और उसके अंदर उनके पास मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं जिसमें वो कहानी के थीम को इंटरप्रेट कर सकते हैं और एक्सप्रेस कर सकते हैं वॉइस के ज़रिए, टोन्स के ज़रिए, म्यूज़िक के ज़रिए, पिक्चर्स के ज़रिए। डेफिनेटली इससे स्टूडेंट का जो लर्निंग प्रोसेस है वो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव होता है। जब भी हम बहुत अच्छी स्टूडेंट के साथ गुफ्तो शनीद करते हैं, डिस्कशन करते हैं, जितनी बेहतर आपकी डिस्कशन होती है स्टूडेंट की टेक्स्ट के बारे में जो कॉम्प्रिहेंशन है उतनी ही बेहतर होती है। That is a good thing कि जब आप इस किस्म की एक्टिविटी बना रहे हो तो उसके अंदर Voice Thread आप अपना भी डालें, अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ भी डालें, अपना भी आइडिया उसके अंदर इंसर्ट करें ताकि बच्चे जो हैं वो आपको सुन सकें। उसके बाद ये एक्टिविटी बहुत ही आसानी से शेयर की जा सकती है। जो हमारा बेसिक अकाउंट है, स्कूल में सब बच्चों के पास ईमेल अकाउंट होता है, आ, वो उसके थ्रू अपनी वीडियो जो है वो स्कूल के ईमेल आईडी के थ्रू शेयर कर सकते हैं ताकि तमाम ऑडियंस जो है वो उसको देख सके। आ, लेकिन ये तमाम एक्टिविटी करने से पहले आपको ये एक्टिविटी अपने कोलीग्स के साथ, बाकी टीचर्स के साथ एक दफ़ा मिल के करके देखनी चाहिए ताकि आपकी जहाँ कमियाँ हैं टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने में और जो लूप होल्स नज़र आ रहे हैं एक्टिविटी में, वो आप पहले ही आइडेंटिफाई कर लें और आपको इसके ऊपर कमांड हासिल हो कि ये चीज़ें कैसे बनानी है जो मैं बच्चों से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, क्या वो मुझे खुद बनाने आती हैं या नहीं आती। आ, उसके अलावा स्टूडेंट जो हैं वैरायटी ऑफ तरीके से आप स्टूडेंट को ऑप्शंस दे सकते हैं, वो टाइप कर सकते हैं, वो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, वो वीडियोस क्रिएट भी कर सकते हैं और यूट्यूब से या डिफरेंट जगह से वीडियोस लेके उसको अपलोड भी कर सकते हैं। और फिर आप इन इमेजेस के ऊपर डेफिनेटली एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की Voice Thread के साथ एक बुक बना सकते हैं और उसे ऑडियंस के सामने रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन इसलिए भी है कि अगर स्टूडेंट कोई ऐसा वक्त है जैसे कोविड नाइन्टीन का, तो स्टूडेंट इन गैजेट को इस्तेमाल करते हुए एक क्लासरूम, एक एक्टिविटी और एक ग्रुप वर्क में आ सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ टेक्नोलॉजी की ये है कि क्लासरूम एक्टिविटी इंगेजिंग भी होगी और साथ ही साथ इंटरेक्टिव भी हो सकती है। स्टूडेंट कितने अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं अपना काम, ये डिपेंड करता है कि वो कितने अच्छे तरीके से स्टोरी को पढ़ते हैं और आपने कितनी अच्छे तरीके से उनके लिए ये तमाम का तमाम गैजेट जो है डिज़ाइन किया है और आप हेल्प प्रोवाइड कर रहे हैं, स्केफोल्डिंग प्रोवाइड कर रहे हैं।
सो, um, आपकी अपनी चॉइसेस, आपकी अपनी स्किल्स ये डिटर्मिन करती हैं बुनियादी तौर पे कि आप कैसे उस कहानी के इमेजेस और टेक्स्ट दोनों को लेते हुए इंटरेस्टिंग किस्म के वॉइस थ्रेड एक्टिविटी डिज़ाइन कर सकते हैं और फिर स्टूडेंट को प्रेजेंट कर सकते हैं ताकि वो इंटरेस्टिंग एक्टिविटी कर लें।